रोज़मर्रा में bhindi ki sabji तो आप सब बनाते होंगे, लेकिन हमेशा एक ही तरह की bhindi ki sabji खा के हम बोर हो जाते हैं। तो आज हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से bhindi ki sabji को बनाएंगे और इतना स्वाद बनाएंगे और तरीका जो है उसमें इतने सारे टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी आपको कि सब्ज़ी जो है बिल्कुल हलवाइयों जैसी कम सामानों में कम तेल में बनके रेडी होगी। तो चलिए देखते हैं bhindi ki sabji मेरे तरीके से। चलिए bhindi ki sabji बनाते हैं। सबसे पहले तो भिंडी सेलेक्ट कैसे करें। सब्ज़ी वाले के पास जब आप जाते हैं तो भिंडी को टेल पार्ट को इस तरीके से तोड़ के देखिए अंगूठे से, अगर वो आसानी से टूट जाती है इसका मतलब भिंडी कच्ची है, परफेक्ट है ख़रीदने के लिए। और अगर नहीं टूटती है, जल्दी है, तो आप वो भिंडी नहीं खरीदेंगे क्योंकि वो भिंडी टेस्टी नहीं बनेगी। अब इसके जो टेल पार्ट है और हेड पार्ट है इसको हम ट्रिम कर देंगे और भिंडी में हमेशा एक बड़ा सा चीरा लगा के चेक कर लीजिए कि इसमें कोई कीड़े तो नहीं, क्योंकि अक्सर भिंडी बैंगन इनमें कीड़े निकल आते हैं। तो भिंडी को अच्छे से चेक कर लेंगे कि इसमें कोई कीड़ा तो नहीं। कई बार ये जो बीज होते हैं ना, इनके भी पीछे कीड़े छिपे होते हैं, तो आप अच्छे से खोल के भिंडी को चेक कर लीजिए। अच्छे से भिंडी को हमने चेक कर लिया। अब इसके दो टुकड़े करेंगे क्योंकि ये थोड़ी साइज़ में लंबी है। अगर छोटी भिंडियाँ हैं तो आपको काटने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ये साइज़ में मैंने भिंडी को कट कर लिया है। सारी की सारी भिंडियाँ जो है मैंने बीच में से चीरा लगा लिया, अच्छे से डीप चीरा लगाया है इनमें, जिससे मसाला अच्छे से चला जाए, क्योंकि अगर मसाला अंदर तक नहीं जाएगा तो टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा इस सब्ज़ी के अंदर। चलिए अब दो मीडियम साइज़ के ना मैंने आलू भी ले लिए हैं। आलू को अच्छे से पहले धो लेंगे, उसके बाद इसका जो छिलका है वो हम रिमूव कर देंगे। छिलका उतारने के बाद आलू को फिर से एक बार धो लीजिए और फिर उसके बाद आपको आलू को ना chop करना है, लेकिन फ्रेंच फ्राइज़ की तरीके से। तो देखिए इस तरह से मैं बीच में चीरे लगाकर इन्हें लंबा लंबा टुकड़ों में काट लूँगी। हमने भिंडी का साइज़ भी थोड़ा लंबा रखा है और आलूओं को भी लंबे लंबे साइज़ में मैंने कट कर लिया है। अब जब आलू आप कट कर लेंगे ना तो उसको पानी में हम सोक करके रख देंगे 10 मिनट के लिए। उससे होगा ये कि आलू में जो स्टार्च होता है वो निकल जाएगा और आलू का जो टेस्ट होता है बहुत ही अच्छा आता है और क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाते हैं। तो 10 मिनट के लिए एकदम ठंडे पानी में आलूओं को भिगो के रख देंगे। अब टमाटर जो है वो हमने 2 से 3 टमाटर लेने हैं, लेकिन 2 छोटे और 2 बड़े टमाटर मैंने ले लिए। आपके टमाटर अगर बड़े साइज़ के हैं तो 3 ले सकते हैं। और फिर उसे भी हम इसी तरीके से लंबा लंबा कट कर लेंगे। ये देखिए एप्पल की तरह हमने टमाटरों को कट कर लिया है। इन्हें भी लंबा ही रखेंगे। टमाटर को कट करके साइड में रखेंगे और जो भिंडी हमने काट के रखी है उनमें या तो आप मसाले फिल कर दीजिए या ऊपर से ऐसे डाल दीजिए। तो हल्दी डाल दी आधी चम्मच और साथ ही में इसमें मिला देंगे आधी चम्मच Chilli Powder, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, 1.5 चम्मच थोड़ा ज़्यादा डलता है धनिया, वो मैंने इसमें डाल दिया। आधी चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल देंगे और साथ में आधी चम्मच सौंफ का पाउडर भी ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें आधी चम्मच मैंने आमचूर पाउडर भर के डाल दिया है, ये थोड़ा ज़्यादा डलता है भिंडी में, और एक बड़ा चम्मच बेसन का। ये सारे मसाले अगर आप चाहें तो स्टफिंग भी कर सकते हैं भिंडी में। और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला भी डाल दिया। साथ में दो टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे जिससे मसाला जो है भिंडी में अच्छे से कोट हो जाए। और आधी चम्मच डाल देंगे इस पर नमक का। और भिंडी को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो भिंडी में जो हमने चीरा लगाया था उसमें भी आप मसालों की स्टफिंग कर सकते हैं, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो दोनों तरीके से आपको जो ऑप्शन बेटर लगे, वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था, ये थोड़ा सा इजी प्रोसेस है, इसलिए हमने मसालों में भिंडी को कोट कर दिया। अच्छे से मसाले सोक करने देंगे भिंडी को। और एक बड़े पतीले में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लेंगे। सरसों के तेल से भिंडी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसे अच्छा धुआं आने तक गर्म करेंगे। साथ ही में चुटकी भर नमक और हींग डाल देंगे सरसों के तेल में, और साथ में एक चौथाई चम्मच अजवाइन जो भिंडी की बादी को कम करती है, और एक चम्मच डाल देंगे जीरा। अब जो आलू हमने पानी में भिगो के रखे थे उन्हें पानी में से निकाल के हम ऑयल में ऐड कर देंगे और तेज़ आंच पे आलूओं को हमें फ्राई करना है। आलूओं को थोड़ा सा ऑयल में आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद आलूओं को हम पकने देंगे। तो तेज़ आंच पे ही मैं थोड़ा सा ढक के करीब चार मिनट के लिए पकाऊंगी। कोई सी भी एक परात रख दीजिए आलूओं के ऊपर और उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और तेज़ आंच कर दीजिए जिससे कि आलू अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो जाए। तो देखिए चार मिनट के बाद हम आलू को चेक कर लेते हैं। देखिए जो आलू हैं अच्छे से देखिए क्रिस्प से हो चुके हैं, हल्की सी रेड सी कोटिंग आ चुकी है उन पे। और इन आलूओं को हम टूथपिक से पहले चेक कर लेंगे, आलू अच्छे से काफ़ी गल भी चुके हैं। इससे ज़्यादा हमको गलाना नहीं है, बाकी आलू हम भिंडी के साथ पकाएंगे। तो देखिए फर्स्ट स्टेप ये हो चुका है, आलू जो है हमारे चार मिनट में अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं। अब हमने भिंडी के हिसाब से तो मसाला ऐड किया था, लेकिन अब हम आलूओं के हिसाब से मसाला ऐड करेंगे जितना आलूओं को ज़रूरत है। तो आलू में मसाला ऐड करने के लिए मैंने उसमें डाला पहले तो हल्दी पाउडर थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच के आसपास, फिर इसमें डाला लाल मिर्ची पाउडर, वो भी जितना आलूओं के लिए ज़रूरत है उतनी आप डाल सकते हैं, और थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर भी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर जो थोड़ा मैंने ज़्यादा डाला है, और थोड़ा सा बहुत ही थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया है। साथ में आमचूर पाउडर इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया है और किचन किंग मसाला थोड़ा सा अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, और नमक डाल दिया। साथ ही में ना हम थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आलूओं को फ्लेवर देने के लिए, और धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे एकदम बारीक काट के मुट्ठी भर, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में धनिया मैंने ऐड कर दिया। अब दो मिनट के लिए आलू को मसाले के साथ पका लेंगे कंटिन्यूस चलाते हुए, और बहुत ही टेस्टी ये आलू की सब्ज़ी पहले हम बना रहे हैं, उसी के बाद इसके साथ हम भिंडी पकाएंगे। तो आप देख सकते हो आलू में मसाला कोट होने के बाद हमने इसमें भिंडी को ऐड कर दिया है। तो भिंडी जो थी हमने ऑलरेडी उसके मसाले लगा के रखे थे, जो कि आप भर भी सकते हो भिंडी के अंदर। अब इन्हें मिक्स कर लेंगे आलू के साथ।
इस तरह से जब आप भिंडी और आलू की सब्ज़ी बनाते हैं, बहुत ही गज़ब फ्लेवर आता है, स्पेशली पार्टीज़ में, शादियों में इसी तरह से सब्ज़ी को बनाया जाता है। अब आलू में भिंडी डालने के बाद भिंडी को भी करीब पाँच से सात मिनट पका लीजिए स्लो आंच पे ढक के। उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। जब थोड़ी सी भिंडी पक जाएगी उसके बाद ही इसके अंदर हम टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर उसके बाद टमाटर, भिंडी, आलू सबको एक साथ पकाएंगे ढक के। तो ढकने का प्रोसेस सेम है, कोई हैवी सी परात लेंगे, उसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। पानी इसलिए ऐड करते हैं जिससे सब्जियों में अंदर प्रेशर बिल्डअप हो और वो नीचे से तले से चिपके ना, जले ना, साथ ही में उन्हें मॉइस्चर भी मिले और वो अच्छे से पक जाए, भाप क्रिएट होती है अंदर। करीब 10 मिनट स्लो आंच पे पकाने के बाद मैं सब्ज़ी को चेक कर रही हूँ और बहुत ही परफेक्ट सब्ज़ी कुक होके रेडी हुई है। और मैं आपको बता नहीं सकती हूँ ये इतनी टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। आपने बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बिल्कुल शादी पार्टी जैसा टेस्ट क्रिएट कर दिया एक आम सी सब्ज़ी, bhindi ki sabji आलू टमाटर के साथ। अब इसमें हम एक और सब्ज़ी ऐड कर देंगे, हम इसमें कुछ हरी मिर्चें डाल देंगे जो कि थोड़ी कम तीखी वाली है। ऐसा ना मेरी मम्मी हमेशा करती है, वो क्या करती है लास्ट में हरी मिर्चें डाल देती है, जो पतली और लाइट कलर वाली कम तीखी वाली मिर्चें होती हैं और बहुत ही अच्छी लगती है जब सब्ज़ी के मसालों के साथ ये मिर्चियाँ थोड़ी कच्ची रहती हैं और थोड़ी पक जाती हैं। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इन मिर्चों का भी सब्ज़ी के साथ। और ऐसे मिर्चें पकाने में एक और अच्छी बात है, अगर किसी को मिर्चें खाने का मन है और किसी को नहीं है तो जो मिर्चें हैं उनका इंटेंसिफाइड फ्लेवर सब्ज़ी में इतना नहीं आता, सब्ज़ी उतनी तीखी नहीं होती। अब ढक के ना थोड़ी सी देर मिर्चों को भी दम दे देंगे दो से तीन मिनट, जिससे कि हरी मिर्चों को लेफ़्ट अलोन फील ना हो और इन्हें भी भिंडी, आलू, टमाटर का भरपूर प्यार मिल जाए। और ये देखिए अच्छे से एक फैमिली की तरह ये सब्ज़ी जो है बनके रेडी हो चुकी है। अब बस इसको गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे पूड़ी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छी ये फुलकों के साथ लगती है। जो घर में आप चपाती बनाते हो, रोटी बनाते हो, बस गेहूं की रोटी के साथ इसे इंजॉय कीजिए। इनफैक्ट अगर आप सफ़ेद राइस के साथ, जो स्टीम्ड राइस होते हैं उसके साथ खाते हो ना, तब भी बहुत ही बढ़िया लगती है ये सब्ज़ी। तो आप नॉर्मल भिंडी बनाते हो प्लेन वाली, और दूसरा हम जब इस तरह से बनाते हैं तो दोनों भिंडी के टेस्ट में बहुत रात दिन का अंतर होता है, टेस्ट बहुत ही अलग आता है जब ऐसे बनाते हैं। तो ट्राई करके देखिए, रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके जाइए नोटिफिकेशन बेल आइकन के साथ, जिससे आप मेरी वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा देख सकें। कमेंट्स में आप बता सकते हैं और कौन-कौन सी रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं।